नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में पचपन हजार पदों पर होगी बहाली। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने तीन विभागों में रिक्त पड़े पचपन हजार से अधिक पदों पर बहाली प्रक्रिया तेज करने को लेकर समीक्षा के क्रम में अधिकारियों को नियमावलियों की विसंगतियों को दूर करने के साथ साथ अधियाचना भेजने का निर्देश दिया है। उन्होंने एक माह के भीतर जेएसएससी को सभी रिक्तियों से संबंधित मुख्यमंत्री श्री हेमंत सोरेन ने गृह विभाग, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग तथा वन, पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के अधिकारियों को रिक्त पदों पर भर्ती की प्रक्रिया में तेजी लाने का निर्देश दिए हैं। मुख्यमंत्री ने कहा है कि इन तीनों विभागों में नियुक्ति नियमावली की सभी बाधाओं को दूर करते हुए एक माह के भीतर अधियाचना Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग को भेजे। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य सरकार सभी विभागीय रिक्तियों को शीघ्रता से भरने के लिए प्रतिबद्ध है। विभागों में रिक्त पदों पर जल्द से जल्द चयन हो, इसको लेकर नियुक्ति नियमावली एवं रोस्टर से संबंधित जितनी भी विसंगतियां हैं उन्हें दूर कर विज्ञापन प्रकाशित करने का प्रयास करने को कहा। Jharkhand में तेरह जून तक हल्के से मध्य दर्ज की बारिश की संभावना है। राज्य के पूर्वी भागों में बारिश के आसार हैं। गर्जन के साथ बारिश हो सकती है, वहीं वज्रपात की भी आशंका है। तेज हवाएं चल सकती है। मौसम केंद्र ने येलो अलर्ट जारी किया है। आठ जून को उत्तर पश्चिमी भागों में कहीं-कहीं लू चल सकती है। वहीं पंद्रह जून के आसपास मानसून की बारिश शुरू होने की संभावना है। नक्सल विरोधी अभियान में जुटे सीआरपीएफ के जवान। Jharkhand पंचायत चुनाव 2022 खत्म होते ही सीआरपीएफ के जवान नक्सल विरोधी अभियान में जुट गए हैं। पंचायत चुनाव के कारण लगभग दो महीने तक नक्सलियों के खिलाफ अभियान को रोक दिया गया था। इसकी मूल वजह बल की कमी थी। पंचायत चुनाव के पूर्व Jharkhand पुलिस मुख्यालय ने केंद्र से केंद्रीय बल की एक सौ बहत्तर कंपनी अतिरिक्त बल की मांग की थी, लेकिन केंद्र ने इसे देने से इनकार कर दिया था। केंद्र ने राज्य में नक्सल विरोधी अभियान में लगे सभी केंद्रीय बल के जवानों से ही पंचायत चुनाव कराने को कहा था, जिसके चलते नक्सल विरोधी अभियान को रोकना पड़ा था। Jharkhand में सिंगल यूज प्लास्टिक बैन को लेकर व्यापारियों ने खोला मोर्चा। Jharkhand में सिंगल यूज प्लास्टिक पर एक जुलाई से लगे प्रतिबंध के खिलाफ व्यापारियों ने मोर्चा खोल दिया है। सिंगल यूज प्लास्टिक बैन होने से पॉलीथीन बैग और अन्य संबंधित प्लास्टिक पैकेजिंग सामग्री पर भी बैन लग जाएगा। Ranchi के मोराबादी में व्यापारियों ने मौन जुलूस और धरना प्रदर्शन किया। व्यापारियों का कहना है कि जब तक इसका वैकल्पिक व्यवस्था न हो जाए, व्यापारियों को इसमें छूट देने की जरूरत है। बता दें, fam law and order committee के चेयरमैन सत्येंद्र प्रसाद सिंह ने बताया कि Jharkhand disposal and packaging material association के साथ फेडरेशन ऑफ ऑल इंडिया व्यापार मंडल ने राज्यपाल रमेश बैस और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को प्लास्टिक बैन का व्यवहारिक समाधान के लिए ज्ञापन सौंपा है।
सीएम हेमंत सोरेन सर्वजन पेंशन योजना का गुमला में बुधवार को करेंगे शुभारंभ। परमवीर अल्बर्ट एक्का स्टेडियम गुमला में 8 जून को प्रमंडल स्तरीय सर्वजन पेंशन योजना जागरूकता कार्यक्रम होगा। रांची, गुमला, सिमडेगा, लोहरदगा एवं पलामू जिले के लिए आयोजित प्रमंडल स्तरीय कार्यक्रम में सूबे के सीएम हेमंत सोरेन मुख्य रूप से शिरकत करेंगे। कार्यक्रम के माध्यम से सीएम सर्वजन पेंशन योजना के लाभुकों के बीच सांकेतिक रूप से लाभांश का वितरण करेंगे। साथ ही लोगों को सर्वजन पेंशन योजना से अवगत कराएंगे। कार्यक्रम में वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव, विभागीय मंत्री जोबा मांझी, विधायक भूषण तिर्की सहित कई विधायक भी शामिल होंगे। देवघर एयरपोर्ट उड़ान भरने को तैयार। देवघर एयरपोर्ट पर मंगलवार को इंडिगो 320 विमान का ट्रायल किया गया। इस दौरान कोलकाता से आई 180 यात्री की क्षमता वाली इंडिगो फ्लाइट ने लैंडिंग और टेक ऑफ का ट्रायल किया। ट्रायल के दौरान प्रोविजनल स्लॉट के तहत दिल्ली, मुंबई और बेंगलुरु एयरपोर्ट को देवघर से कनेक्ट किया गया था। आपको बता दें कि एयरपोर्ट का उद्घाटन होने के बाद जल्द यहां से विमान सेवा शुरू हो जाएगी। देवघर एयरपोर्ट पर मंगलवार को इंडिगो विमान का ट्रायल किया गया। कोर्ट में पेशी से छूट चाहते हैं हेमंत सोरेन, 22 जून को सुनवाई। चुनाव आचार संहिता उल्लंघन मामले में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को रांची सिविल कोर्ट में सशरीर उपस्थित होना था, लेकिन उनकी ओर से सशरीर उपस्थिति से छूट की मांग को लेकर आवेदन दाखिल किया गया। इस मामले में एमपी एमएलए के विशेष न्यायिक दंडाधिकारी अनामिका किस्कू की अदालत में आंशिक सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान एपीपी पुष्पा सिन्हा ने इस मामले में जवाब दाखिल करने के लिए अदालत से समय की मांग की है। इसके बाद अदालत ने अगली सुनवाई 22 जून को निर्धारित की है। रांची में पूर्व आईपीएस अधिकारी की पत्नी ने की आत्महत्या। झारखंड की राजधानी रांची में एक रिटायर्ड आईपीएस अधिकारी की पत्नी ने आत्महत्या करने का मामला सामने आया है। रांची के चुटिया थाना क्षेत्र के सिरमटोली इलाके में रहने वाले पूर्व आईपीएस अधिकारी आर के धान की पत्नी निरोली नौरंगी ने जहर खाकर अपनी जान दे दी। सूचना मिलने पर घटनास्थल पर पहुंची पुलिस ने जांच शुरू कर दी है। पुलिस ने कहा है कि प्रथम दृष्टया यह जहर खाने का मामला लग रहा है। जहर खाने के बाद पूर्व आईपीएस की पत्नी बाथरूम में गिर गई थी। झारखंड रग्बी टीम में खूंटी की छह महिला सहित तेरह शामिल। पाटलिपुत्र स्टेडियम पटना में 9 से 12 जून तक आयोजित सीनियर नेशनल रग्बी चैंपियनशिप में झारखंड टीम में खूंटी की छह महिला और सात पुरुष सहित कुल तेरह खिलाड़ियों का चयन किया गया है। झारखंड रग्बी टीम में शामिल खिलाड़ियों में महिला वर्ग में एलिसा केरकेट्टा, सुरभि सिंह, आभा होरो, रेशमा आइद, विनीता केरकेट्टा और अलका टोपनो शामिल हैं। वहीं पुरुष वर्ग में नीतीश तिर्की, ऋतिक रोशन, प्रीतम कुमार, सुकेश पवन, नीतीश और संजय हेरेंज को शामिल किया गया है। देवघर में दो साल बाद श्रावणी मेला का होगा आयोजन। कोविड संक्रमण के दौरान दो सालों तक श्रावणी मेला का आयोजन नहीं किया गया था। दो साल बाद विश्व प्रसिद्ध श्रावणी मेला 2022 के आयोजन में सरकार और प्रशासन जुट गया है। इसी क्रम में मंगलवार को स्वास्थ्य विभाग Jharkhand सरकार के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह देवघर पहुंचे और उन्होंने सदर अस्पताल स्थित सभागार में डीसी एवं देवघर के स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों व चिकित्सकों के साथ बैठक की। बोकारो के लुगुबुरु में श्रद्धालुओं की सुविधा की होगी व्यवस्था। बोकारो जिला अंतर्गत लुगुबुरु, घंटाबाड़ी, धोरोम गाढ़ को पर्यटक स्थल के रूप में विकसित करने की कवायद शुरू हो गई है। मंगलवार को डीसी कुलदीप चौधरी ने जिले की पूरी टीम के साथ संतालियों के संविधान की उद्गम स्थल लुगुबुरु का दौरा कर उसके समुचित विकास का तैयार प्लानिंग का निरीक्षण किया। बता दें, इस धर्म स्थल का विकास पर्यटन स्थल के लिहाज से भी होगा। वहीं कार्तिक पूर्णिमा पर हर वर्ष अंतर्राष्ट्रीय संताल सरना धर्म महासम्मेलन में पहुंचने वाले लाखों श्रद्धालुओं की सुविधा को तमाम जरूरी व्यवस्थाओं को स्थापित करने की पुरजोर तैयारी की गई है। कांग्रेस चुनाव आयोग पत्र को दे चुनौती, दीपक प्रकाश। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने धरती अब्बा बिरसा मुंडा विश्वास रैली को लेकर कांग्रेस द्वारा लगाए गए आरोपों को सिरे से खारिज करते हुए कहा है कि कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष और उनके अन्य नेताओं को आचार संहिता उल्लंघन का आरोप लगने से पूर्व इसका अध्ययन कर लेना चाहिए। मंगलवार को भाजपा प्रदेश कार्यालय में मीडिया से बातचीत में उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने 18 जनवरी 2018 के अपने पत्र में स्पष्ट किया है कि उपचुनाव की स्थिति में किसी भी नगर निकाय क्षेत्र वाले जिले में सिर्फ विधानसभा क्षेत्र में ही आचार संहिता लागू होती है। सहायक अध्यापक व व्याख्याता नियुक्ति का कैलेंडर जारी। Jharkhand लोक सेवा आयोग ने विश्वविद्यालयों तथा राजकीय पॉलिटेक्निक में क्रमशः सहायक अध्यापकों एवं व्याख्याताओं की नियुक्ति के लिए इस माह होने वाले साक्षात्कार की संभावित तिथियां घोषित कर दी है। 14 जून से 29 जून के बीच विभिन्न विषयों में नियुक्ति के लिए साक्षात्कार आयोजित होगा। बता दें कि राज्यपाल रमेश बैस ने सभी रिक्त पदों को भरने के लिए शीघ्र नियुक्ति प्रक्रिया पूरी करने के निर्देश जेपीएससी को दिए हैं। शिक्षक नियुक्ति नियमावली घोषित। राज्य में प्रारंभिक विद्यालयों में नियुक्ति होने वाले सहायक शिक्षक अब सहायक आचार्य कहलाएंगे। साथ ही नई नियुक्ति में वेतनमान भी घटेगा। इसे लेकर राज्य सरकार ने Jharkhand प्रारंभिक विद्यालय सहायक आचार्य संवर्ग नियमावली 2022 सोमवार को अधिसूचना जारी कर दी है। इसमें प्रारंभिक विद्यालयों में शिक्षकों के अलावा संवर्ग के प्राविधान करते हुए नियुक्ति आदि की शर्तें निर्धारित की गई है।
सहायक आचार्य का पद जिला स्तरीय होगा। वहीं नई नियुक्ति में अभ्यर्थियों को शिक्षक पात्रता परीक्षा टेट के अलावा एक और प्रतियोगिता परीक्षा देना होगा। यह प्रतियोगिता परीक्षा Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा ली जाएगी। Jharkhand हाई कोर्ट के इक्कीसवें जज के रूप में प्रदीप कुमार ने ली शपथ। Jharkhand न्यायिक सेवा के वरीय अधिकारी व बोकारो के पीडीजी प्रदीप कुमार श्रीवास्तव ने मंगलवार को Jharkhand हाई कोर्ट के न्यायाधीश पद की शपथ ली। हाई कोर्ट के व्हाइट हॉल में आयोजित समारोह में chief justice doctor Ravi Ranjan ने श्री श्रीवास्तव को पद व गोपनीयता की शपथ दिलाई। श्री श्रीवास्तव ने शपथ लेने के बाद Jharkhand हाई कोर्ट में न्यायाधीशों की संख्या वर्तमान में इक्कीस हो गई है। हाई कोर्ट में न्यायाधीशों का 25 पद स्वीकृत है। नक्सली संगठन पीएलएफआई के नाम पर रांची के कारोबारियों से मांगी लेवी। रांची जिले के नामकुम में प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन पीएलएफआई के नाम पर टाइल्स व्यवसायियों से लेवी मांगी गई है। नहीं देने पर अंजाम भुगतने का मामला सामने आया है। इस मामले में डेकोरेटिव टाइल्स प्रतिष्ठान के मालिक गणेश कुमार ने लिखित शिकायत दर्ज कराई है। प्रतिष्ठान के कर्मी की पत्नी ने बताई कि एक ई रिक्शा से एक व्यक्ति आया और एक लिफाफा दिया और कहा कि मालिक को दे देना। माइनिंग अफसरों से बेहतर पोस्टिंग के लिए पैसे माँगता था सीए सुमन। पूजा सिंघल प्रकरण मामले में गिरफ्तार सीए सुमन कुमार के बारे में ईडी को अहम जानकारी हाथ लगी है। इसके मुताबिक वो बेहतर पोस्टिंग के लिए माइनिंग अफसरों से पैसा माँगता था। हालाँकि अब तक किन किन लोगों से पैसे मांगे गए हैं, इससे संबंधित लेन देन की पुष्टि नहीं हो सकी है। इधर ईडी ने सत्ता के करीबी माने जाने वाले प्रेम प्रकाश से सोमवार 6 जून को भी पूछताछ की है। Jharkhand के मनरेगा कर्मी का बढ़ेगा मानदेय। Jharkhand के मनरेगा कर्मियों का वेतन लंबे समय के बाद बढ़ेगा। ग्रामीण विकास विभाग ने इससे संबंधित प्रस्ताव तैयार कर लिया है। मंत्री आलमगीर आलम के आदेश के बाद इसकी प्रक्रिया शुरू हो गई है। सबसे पहले इस प्रस्ताव को वित्त विभाग के पास भेजा जाएगा। वहाँ से सहमति होने के बाद प्रस्ताव कैबिनेट को भेजा जाएगा। रोजगार सेवकों पर ज़्यादा फोकस दिया गया है, चूँकि उन्होंने मानदेय बहुत कम यानी पंचानवे सौ रुपये ही मिलते हैं। प्रयास हो रहा है कि उन्हें सम्मानजनक मानदेय मिले। पॉली हाउस में सब्जियों की खेती कर लाखों में कमाई कर रहे किसान। गुमला के कई किसान पॉली हाउस में विभिन्न प्रकार के सब्जियों की खेती कर लाखों की कमाई कर रहे हैं। उद्यान विभाग के तहत महज 25 डिसमिल जमीन पर बने पॉली हाउस में खेती कर किसान अच्छी आमदनी कमा रहे। वहीं अन्य विभाग के तहत करीब तीन एकड़ क्षेत्र में पॉली हाउस में खेती बाड़ी हो रही है। इससे हर साल सब्जियों की खेती में महज हजारों रुपए लगाकर कमाई लाखों में होने से किसान जमीन लीज में लेकर भी सब्जियों की खेती कर रहे हैं।
बोकारो जैविक उद्यान में दिखेगा तितलियों का खूबसूरत संसार। स्टील के लिए प्रसिद्ध बोकारो में कीट पतंगों का भी संसार है। अलग अलग जगह दिखने वाली तितलियां अब सेक्टर चार स्थित जवाहरलाल नेहरू जैविक उद्यान में एक ही जगह पर पर्यटकों को देखने के लिए मिल जाएंगी। सैलानियों को आकर्षित करने व तितली संरक्षण के लिए जैविक उद्यान में बटरफ्लाई पार्क बनाया जा रहा है। पार्क के लिए उद्यान में 500 स्क्वायर फीट जगह का चयन किया गया है। उद्यान के ग्रीन हाउस स्थल को बटरफ्लाई पार्क में परिवर्तित किया जाएगा। इसके लिए काम भी शुरू कर दिया गया है। धनबाद के निरसा की इतू मंडल ने रचा इतिहास। खेलो इंडिया यूथ गेम्स में धनबाद के निरसा की इतू मंडल ने इतिहास रचा है। बता दें, खेलो इंडिया गेम्स के इस संस्करण में चौदह वर्ष पाँच माह की इतू सबसे कम उम्र की कबड्डी खिलाड़ी है। ट्रैक्टर चालक की बेटी इतू मंडल को बचपन से ही कबड्डी से लगाव था। जब वह सिर्फ आठ साल की थी तब से ही कबड्डी खेलना शुरू कर दिया था। मांडर विधानसभा उपचुनाव के लिए उन्नीस अभ्यर्थियों ने भरा नामांकन। मांडर विधानसभा उपचुनाव 2022 के नाम निर्देशन के आखिरी दिन तेरह अभ्यर्थियों ने नामांकन दाखिल किया है। पूर्व में छः अभ्यर्थियों के द्वारा नामांकन किया गया था। इस प्रकार अब तक कुल उन्नीस अभ्यर्थियों के द्वारा नामांकन किया गया। सात जून को नाम निर्देशन पत्रों की स्क्रूटनी की जाएगी। नौ जून को नाम वापस लेने की आखिरी तिथि है। अगर यही स्थिति नाम वापसी तक बनी रहे तो चुनाव के दौरान दो ईवीएम की आवश्यकता पड़ेगी। आईआरसीटीसी का ऐलान, एक महीना में बुक करें 24 ऑनलाइन टिकट। अब आईआरसीटीसी ने ऑनलाइन टिकट बुकिंग की व्यवस्था में बदलाव किया है। एक महीने में 24 टिकट की बुकिंग अब ऑनलाइन संभव हो सकेगी। आधार लिंक यूजर आईडी से 12 के बदले 24 टिकट की बुकिंग होगी। बिना आधार के लिंक यूजर आईडी से अब तक छः टिकट बुक की सुविधा दी गई थी, मगर अब 12 टिकट की बुकिंग हो सकेगी। दोनों पहलू में अब यात्री टिकट बुकिंग की सुविधा दोगुनी कर दी गई है। दारोगा से इंस्पेक्टर बने पुलिस अफसरों की आठ माह की ट्रेनिंग। Jharkhand में दारोगा से इंस्पेक्टर बने पुलिस अफसरों को आठ माह की ट्रेनिंग दी जाएगी। राज्य पुलिस मुख्यालय की आईजी प्रशिक्षण प्रिया दुबे ने इस संबंध में आदेश जारी किया है। आदेश के मुताबिक 28 जनवरी 2016 के सरकारी अधिसूचना से प्रोन्नत हुए एक इंस्पेक्टर स्तर के अधिकारियों की प्रोन्नति हुई थी। इन सारे इंस्पेक्टर स्तर के पुलिस अफसरों की आठ माह की ट्रेनिंग 10 जून से Jharkhand पुलिस अकादमी हजारीबाग में होनी है।
डीजी रैंक में प्रोन्नत होंगे एडीजी अनुराग गुप्ता। Jharkhand पुलिस के एडीजी प्रशिक्षण उन्नीस सौ नब्बे बैच के आईपीएस अधिकारी अनुराग गुप्ता की जल्द ही डीजी रैंक में प्रोन्नति होने वाली है। इसका मूल कारण यह है कि इनके जूनियर उन्नीस सौ इक्यानवे बैच के आईपीएस अधिकारी डीजी ए नटराजन गत महीने से ही सेवानिवृत्त हुए हैं। उनकी सेवानिवृत्ति के बाद Jharkhand पुलिस में डीजी रैंक का एक पद रिक्त हो गया है। इसके लिए राज्य सरकार की प्रोन्नति समिति की जल्द ही बैठक होनी है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.